अस्सलामुअलैकुम एंड हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है और कैसे हैं आप सब? I hope you are doing good. Welcome back to हम दो hamare chaar Vlogs। आज की वीडियो की ओपनिंग कुछ अलग ही है। आज मैं नहीं, आपको हस्बैंड दिखेंगे किचन में। और यहाँ पे देखिए हस्बैंड ने लंच प्रिपेयर किए हैं। ये कुछ श्रिम्स जो हैं वो मैरिनेट करके उन्होंने ग्रिल किया है। ओवन जो है ना वो पूरी तरह से गंदा हो गया है, अब उसको एक दिन बड़ी मेहनत से बैठ के जो है साफ़ करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए पाव सेक सेक के रखे हैं ट्रे में, और ये वही जो बन पाव आता है ना वही। और यहाँ पे जो है थोड़ा सा कुकुम्बर और सैलेड वगैरह, ऑनियंस ये सब काट के रखे हैं। और यहाँ देखिए सुबह में मैंने गुजिया बनाई थी, उसका सारा बर्तन वगैरह मैंने वॉश कर दी हूँ। और मुझे इतनी हंसी आ रही थी ना इनको काम करते देख, एक कान में जो है वो फ़ोन लगा है, गर्दन टेढ़ी हुई है, और यहाँ पे जो है वो बन रहा है खाना। और ये देखिए इस प्लेटफॉर्म पे से उस प्लेटफॉर्म खाली जो है घूम घूम के वो खाली सामान जमा कर रहे हैं। ये नहीं कि यहीं एक ही तरफ सब रख दें। वो देखिए अभी उस तरफ गए हैं श्रिम्स लेने के लिए, और श्रिम्स लेके आके फिर यहाँ पाव पे लगाएंगे। पाव के ऊपर उन्होंने चीज़ रखी है, चीज़ स्लाइस, और फिर ये श्रिम्स लगाए हैं। अब फिर जाएंगे दूसरे प्लेटफॉर्म पे एक कॉर्नर में, ये देखिए अब वहाँ से जाके एक और पाव लेके आएंगे। तो मुझे इतनी हंसी आ रही थी इनको देख के कि ये नहीं कि सब श्रिम्स पाव एक ही तरफ एक ही जगह पे रख देते तो थोड़ी आसानी हो जाती है। बहरहाल मुझे क्या, आज तो मेरी किचन से छुट्टी है। असल में रमज़ान की जो है वो तैयारी करने में इतना ज़्यादा मैं बिज़ी हो गई कि मुझे आज टाइम नहीं मिल रहा था। तो हस्बैंड बोले मैं ही आज बना देता हूँ खाना। मैं यहाँ पे जो है ना एक कर्टन रह गया था, उसकी क्लिप लगा रही हूँ। ये कर्टन इतना झाम वाला होता है, काउंट करके इसको बराबर लगाना होता है ताकि इक्वली जो है वो प्लीट्स दिखें, मतलब कहीं थोड़ा कम ज़्यादा ना हो। और आज हम Grocery Shopping पे जाने वाले हैं रमज़ान की, तो आप लोगों को भी मैं साथ में लेके चलूँगी।
तुम मेरे पठान मेरी जान, मैं फिर ही चुप जाए दे दे दो जुबान मेरी जान, जिस पे मर जाए।
आजकल टिकटॉक का पठान फीवर जो है ना वो सब पे चढ़ा हुआ है। ये आरिस भी वही टिकटॉक देखता है और पठान की जो है वो रील्स वगैरह देख के उसको भी जो है बड़ा शौक चढ़ा है पठान बनने का। इंडिया से है ना एक लोग आ रहे थे, तो मम्मी ने मेरे लिए ना बॉम्बे से कपड़े भेजी हैं, कह रही ईद आ रही है तो तुम सिला लेना अपने लिए। और हालांकि मुझसे इतनी बड़ी गलती हो गई, मैं वहाँ पे अगर अपना नाप छोड़ के आती तो मम्मी सिलाई के भेजती, मगर मैंने ना नाप ही नहीं छोड़ी वहाँ पे। अब मुझे यहीं पे सिलाना पड़ेगा। ये दोनों कपड़े हैं ना ये बहन के कलेक्शन में से, मैंने आपको बताई थी ना कि मेरी बहन कपड़े सेल करती है इंडिया से। मैं उसका आईडी जो है ना वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी और स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा होगा। ये मुझे इतना अच्छा लगा, इतना अच्छा लगा ये कलर, ये रसना कलर है। और सबसे बड़ी बात कि इसका दुपट्टा देखिए कितना अच्छा है, एकदम सॉफ्ट भी है, मतलब ओढ़ते भी बनेगा, और बांधनी की प्रिंट है, तो मेरी बांधनी तो ऑल टाइम फेवरेट है। और ये रसना कलर मतलब मुझे तो क्या ही बताऊँ कितना अच्छा लगा। और दूसरा जो है ना वो पाकिस्तानी लॉन दुपट्टे वाला है। ये पाकिस्तानी सूट जो है ना वो बहुत कंफर्टेबल होते हैं, स्पेशली गर्मियों में। अभी गर्मी भी आ रही है तो ये जो फ्लावर प्रिंट आप ऊपर देख रहे हैं ना, ये स्लीव्स है। और बाकी पूरा सूट मैं नहीं खोलूँगी क्योंकि अभी हमें ग्रॉसरी करने जाना है, तो पिक्चर में देख के आप समझ ही गए होंगे। लेकिन बहुत अच्छा उम्दा मटेरियल है और जब मैं इसको सिलाऊँगी ना खूब अच्छा सा पैटर्न दे के तो बहुत अच्छा लगेगा। मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, आप लोग भी ऑर्डर कर सकते हैं। और प्राइस तो बहुत ही रीज़नेबल है, मतलब कि इतना सस्ता आपको कहीं नहीं मिलेगा। आप उसके INSTAGRAM आईडी पे जाके कलेक्शन पूरा देख सकते हैं। तो अब हम आ गए हैं रमज़ान की Grocery Shopping करने के लिए। आप लोग कह रहे थे कि इस बार की रमज़ान की शॉपिंग हम लोग के साथ ज़रूर शेयर करिएगा, तो बस शॉर्ट में मैं आप लोगों के साथ आज रमज़ान की Grocery Shopping शेयर करूंगी। और ये देखिए यहाँ पे कितना खूबसूरत सा डेकोरेशन है। रमज़ान आते आते जो है ना एकदम अलग सी वाइब्स आने लगती हैं। और सिर्फ डेकोरेशन ही नहीं, ये देखिए यहाँ पे हर जगह सेल, मतलब कोई भी आप चीज़ पे हाथ डालेंगे तो बस उस पर इतना बेहतरीन रमज़ान डील है, इतना अच्छा सा। तो पहले मैंने यहाँ पे ऑयल ली चार लीटर वाला, उसके बाद मुझे जो है ना एक और ऑफ़र मिल गया। ये जो नौ लीटर का पैकेट था ना ये और भी सस्ता लगा हुआ था, तो फिर मैंने ये ले ली और वो वाला पैकेट जो था ऑयल का वो उठा के रख दी। हस्बैंड इतना गुस्सा होते हैं, कह रहे हैं तुम एक बार क्यों नहीं डिसाइड करती हो और तुम एक बार ये लेती हो लेती हो, इतना ज़्यादा टाइम लग जाता है। बहरहाल ये तो औरतों की खासियत है। और ये देखिए यहाँ पे जो है ना चाट मसाला था, ये भी मैंने ले ली, ये तो बहुत काम आएगा फ्रूट चाट बनाने के। और साथ ही साथ यहाँ पे ना वॉशिंग पाउडर पे भी ऑफ़र लगा था, तो मैं कभी ओमो यूज़ करती हूँ, कभी कोई और जो ऑफ़र में लग जाता है। और यहाँ पे मोज़रेला चीज़ पे भी बहुत ही ज़बरदस्त ऑफ़र लगी हुई थी, तो ये मैंने एक किलो वाला पैकेट ले ली हूँ। बच्चों का तो चीज़ के बगैर काम ही नहीं चलता है। रमज़ान में आधे से ज़्यादा डिशेस जो है ना वो चिकन की होती हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रोज़न चिकन लगा हुआ है ऑफ़र में सियारा का ढाई किलो का सत्रह दिरहम में, लेकिन मैं ये अरी अल अरीश का पैकेट लेती हूँ, तो ये वाला मैंने ले ली। ये मतलब सत्ताईस दिरहम में दो किलो का है, लेकिन ये अच्छा होता है चिकन, तो मैंने ये फ्रोज़न चिकन ले ली हूँ। समोसा तो हर घर में बनता है और यहाँ पे इतना अच्छा ऑफ़र लगा है। मैं हमेशा ना स्वीट्स की समोसे की पट्टी लेती हूँ और इसके साथ ये बॉक्स भी फ्री है, जिसकी मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हो रही है, क्योंकि अगर थोड़ी बहुत पट्टी बच जाती है ना तो इसी बॉक्स में हम लोग रख देते हैं तो वो कड़ी नहीं होती है। एक रमज़ान मैंने कोई और ब्रांड की ले ली थी और इतनी बेकार, इतना तेल उसमें कि पूरी पूरी पट्टी वेस्ट हो गई, फेंक दी मैंने पूरा उठा के। तब से मैं कोई रिस्क नहीं लेती हूँ। और यहाँ पे देखिए स्प्रिंग रोल की भी पट्टी है, इतनी अच्छी मोटा सा बंडल एकदम ऑफ़र में लगा हुआ है, तो एक ये भी ले लेते हैं। अच्छा, ये जो पफ पेस्ट्री आती है ना, ये मैं सुनबुला ब्रांड की ही लेती हूँ, बेस्ट होती है, नंबर वन होती है। ये भी चार का पैकेट ऑफ़र में है और इससे चिकन पफ मैं बनाऊंगी ना, मैं आप लोगों के साथ सारे make and freeze item share करूंगी बहुत जल्दी, इसीलिए मैं जल्दी जल्दी वीडियो डाल रही हूँ क्योंकि अभी बहुत से वीडियोस डालने हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं थोड़ा सा सूखा नारियल ले रही हूँ।
जो गीला नारियल होता है ना, मतलब जो फ्रेश वाला मिलता है, वो इतनी जल्दी ख़राब हो जाता है, मतलब उसकी जो वैलिडिटी होती है वो सिर्फ दो दिन की होती है ऐसे। तो फिर मैं ये सूखा ही वाला लेती हूँ और उसको फ्रिज में रख देती हूँ, काफ़ी दिन तक ये चल जाएगा। ये जो काउंटर इन लोग बीच में बनाते हैं ना, यहाँ पे सारे सूखे मसाले मिलते हैं। आप चाहें तो रेडीमेड पैक्ड वाला बयारा का पैकेट भी ले सकते हैं। जो फूड आइटम्स था वो वाली शॉपिंग पूरी कंप्लीट करने के बाद फिर मैं यहाँ आ गई थी। थोड़ी सी क्लीनिंग सप्लाईज़ मुझे लेनी थी, ये ब्रूम और ये सब थोड़ा ख़राब हो गया था तो मेड कह रही थी कि दूसरा लेते आइए, वही मैंने एक यहाँ से वो ले ली। और जाते जाते जो है ना ये मुझे एक बर्तन पे नज़र पड़ी, इतना अच्छा लग रहा था इसका कलर देखिए, मतलब औरतों की कमज़ोरी होती है ना, बर्तन जहाँ देख लो तो फिर जो है उस पर दिल आ जाता है। तो हस्बैंड बोले ठीक जल्दी से रख दो क्योंकि तुम्हारे पास बर्तन बहुत है। तो बस मैंने रख दी। वैसे भी मैं इंडिया से अभी लेके आई थी ना थोड़ा बर्तन, लेकिन मैं इस टाइप का कलर वाला ढूंढ रही थी, लेकिन वही है कि यहाँ पे महंगा मिलता है और इंडिया में जो है ना अगर कंपेयर करेंगे प्राइस तो इंडिया में सस्ता मिलता है। एनीवेज सो वो मैंने रख दी और उसके बाद यहाँ पे हमने पूरी ट्रॉली भर के शॉपिंग कर ली माशाल्लाह से। बहती गंगा में आरिज़ ने भी हाथ धो लिया, उसने भी अपने लिए एक वाटर गन ले ली है और इतनी देर से आरिज़ को संभाल के अब हस्बैंड का बस हो गया था। तो दो घंटा लग गया हमें Grocery Shopping करते करते और वो कंप्लीट करने के बाद जो है ना हम आ गए यहाँ बर दुबई। यहाँ से है ना हम ड्राई फ्रूट्स ख़रीदेंगे, जैसे रमज़ान में है ना वो हरीरा या तुर्री जो पीते हैं ड्राई फ्रूट्स की, और मीठे समोसे में भी पड़ती है कई चीज़ों में, तो वही सब हम यहाँ से लेंगे अभी। और आप लोग लास्ट टाइम मुझसे पूछ रहे थे जब मैंने लड्डू की रेसिपी शेयर करी थी कि आप कौन सा गोंद यूज़ करती हैं, तो ये देखिए यही वाला गोंद है, ये बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है, नहीं तो एक आध गोंद मैंने यूज़ करी थी ना तो बहुत कड़क रहता है, गलता नहीं है। तो ये वाली गोंद जो है ना ये बहुत अच्छी होती है, ऊपर नाम भी लिखा है। और है ना यहाँ पे एक नई चीज़ हमें दिखी, ये देखिए ये चाबी जो है ये दी हुई है मतलब खोलने के लिए हेज़लनट को, और इसको इस तरह से खोलते हैं। ये अफ़गानिस्तान का है।
नहीं छू नहीं सकते।
और ये है आलमंड, ये देखिए कितने न्यू टाइप का है, ये चाइना का है वो बता रहा था। और इसको इस तरह से खोलते हैं, फिर इसके अंदर का छिलका निकाल के फिर इसको खाया जाता है। और ये बड़ा वाला वॉलनट देखिए, इसके पहले हम हमेशा ऐसे चिपटा वाला लेके जाते थे, तो ये वाला हम लोग ने अभी फ़र्स्ट टाइम लिए हैं ट्रायल के लिए, देखते हैं कैसा होता है। उसके बाद ना यहाँ पे से खजूर लेना था, खजूर की इतनी सारी वैरायटी थी। वैसे मैं आप लोगों को फ्रूट एंड वेजिटेबल मार्केट जाऊँगी ना वहाँ पे दिखाऊँगी, खजूर और अच्छी होती है। तो ये वाली हम लोग ने लिया।
पैक हो रहा है।
Two piece take this one.
पूछ लो भले कितने यही लेनी है ना? ठीक चलो।
तो ये कितने का है पैकेट?
ये पाँच किलो।
हाँ।
वन सेवेंटी फाइव।
ले।
कम नहीं करेगा, मुश्किल नहीं। सत्तर तक आ जाएगा विदाउट टैक्स।
या।
कौन सी लेनी है, ये वाली वो वाली?
ये क्या फ़र्क है दोनों में?
पता नहीं, एक ब्लैक वाली भी तो आती है वहाँ पे, ब्लैक वो ब्लैक भी है,
ये दोनों में क्या फ़र्क है?
ये पकाने के लिए, ये खाने के लिए,
ओह,
कुकिंग के लिए भी है,
वो
तो यही ले लो।
खाने के लिए भी
भी ले लें, एक खाने के लिए ले लें, एक खाने के लिए भी ले लें, ऐसे उसमें अपने नट्स में डाल देंगे हम।
हाँ ये तो फाइनली यहाँ पे हमारी ड्राई फ्रूट्स की भी शॉपिंग हो गई है और बस हस्बैंड यहाँ पे बिल करवा रहे हैं। यहाँ पे है ना बस कैश चलता है, कार्ड नहीं चलता। अब बस बाकी है फ्रूट्स, और जो कि हम लोग एकदम लास्ट में लेके आएंगे, आखिरी दिन या एक दिन पहले। तो अब हम आ गए हैं घर, काफ़ी थकान हो गई है। जो फ्रिज और फ्रीज़र वाला सामान था ना वो हम लोग ने रख दिया है और सुबह उठ के फिर से वही मशीन लगेगी, इस वजह से ना मैं यहाँ ओमो को रिफ़िल कर रही हूँ, पूरा डब्बा खाली हो गया था। अच्छा, नेक्स्ट वीडियो जो है ना वो आएगा how to organise your fridge before Ramzan, और वो वीडियो मैं कल ही डालूँगी इंशाल्लाह। टर्न हो, उधर मुँह करो, इधर इधर कुछ दिख नहीं रहा है। <laughs> अरे थोड़ा सा टर्न हो तब दिखेगा, थोड़ा सा टर्न हो उधर, हाँ उधर देखो, आ रही है
हाँ हाँ वो
वो डोर पे दिखाओ, हाँ दिख रहा है, सब तरफ आएगी।
सब तरफ आएगी।
यहाँ पे है ना हस्बैंड डेकोरेटिव लाइट्स ढूंढ रहे हैं। लास्ट ईयर रमज़ान में हम लोग लेके आए थे, फिर हम लोग ने उसको पैक करके रख दिए थे। तो वही अब स्टोर रूम में से मैंने बोली हस्बैंड को ढूंढ के निकालिए कैसे भी, मुझे वो लगाना है। तो वही देखिए सर पे टॉर्च लगा लगा के लाइट ढूंढी जा रही है। तो मिल गई हमें लाइट, और हस्बैंड और फलक दोनों मिलके यहाँ लगा रहे हैं। मैंने किसी को भी सोने नहीं दी, मैंने बोली पहले लाइट लगाइए।
राइट,
It is tight.
ओके, सही है, आ गई।
हाँ हाँ सही तो लग रहा है, हाँ सही है,
मम्मा सही है। लग रहा है नहीं, यस और नो।
थोड़ा और अच्छा करो। और ये जो सामने की तरफ है ना, जहाँ से हम एंटर करते हैं, वहाँ पे ये वाली लाइट लगी हुई है। ये तो आप लोगों ने मतलब लास्ट ईयर देखा होगा, लास्ट ईयर के रमज़ान में मैंने ये लाइट्स लेके आई थी और तब से जो है ना हम लोग ने इसको ऐसे ही छोड़ दिया, इसको निकाला नहीं। अच्छा लगता है देखने में, कितना क्यूट सा स्टार और मून बना हुआ है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था ये। और ये जो है ना मतलब जो डे टू डे वाली शॉप होती है ना, वहाँ से मैंने लाई थी। तो कोई ऐसा नहीं है कि बड़ी महंगी है, एकदम अच्छी चीप मिल जाती है। और इसका कनेक्शन भी जो है ना वो इलेक्ट्रिसिटी से है, मतलब बैटरी भी नहीं वेस्ट होती है। और यहाँ बैकयार्ड पे जो अम्ब्रेला है ना, इस पर भी हम लोग ने लाइट लगाई। ये भी लास्ट ईयर रमज़ान की लगी हुई है और तब से हम लोग ने इसको छोड़ दिया था ऐसे ही। तो अगर अच्छा मौसम होता तो यहाँ बाहर बैठ के अफ्तार करते, लेकिन अभी तो इतनी गर्मी आ गई है तो अफ्तार नहीं कर सकते यहाँ। हस्बैंड और फलक जो लाइट मिल के लगा रहे थे वो देखिए लग गई है पूरी। ऐसे उन्होंने ना इस तरह से जो यूनिट है ना क्रॉकरी वाला, उसके ऊपर लगाए हैं। मेरा मन था कि जो सामने वाली वॉल है ना इसके ऊपर मैं लगाऊं, लेकिन जो है हस्बैंड कह रहे थे यहाँ ऑलरेडी दो लाइट्स लगी हुई हैं तो यहाँ पे ही ठीक लगेगा।